चलिए बात करते हैं अगली खबर की। मध्य प्रदेश सरकार ने विदेशी दंपतियों को बच्चे गोद देने पर पाबंदी लगाने की तैयारी कर ली है। प्रदेश में छह हजार से ज्यादा दंपत्ति बच्चों को गोद लेने की कतार में हैं। NGO और अन्य गैर सरकारी संस्थानों ने पैसे के लालच में विदेशी दंपतियों को बच्चे गोद दे दिए हैं। ऐसे में राज्य सरकार अब स्थानीय लोगों को ही बच्चे दिए जाने के लिए कानून बनाने पर विचार कर रही है। महिला एवं बाल विकास मंत्री इमरती देवी ने कानून बनाने के प्रयास शुरू कर दिए। उनका कहना है कि भारत से बच्चों को गोद लेकर विदेशी दंपत्ति नौकर की तरह वहां रखते रखते हैं, वहां बच्चों की मॉनिटरिंग भी नहीं होती। देश और प्रदेश में पहले से ही हजारों लोग बच्चों को गोद लेने की कतार में, इसलिए हम इस पर कानून बनाने जा रहे हैं। इससे मध्य प्रदेश के बच्चों को केवल स्थानीय और देशवासियों को ही गोद दिए जाने का प्रावधान किया जाएगा।